Jharkhand में बीजेपी के बाद अब कांग्रेस विधानसभा चुनाव को लेकर पूरे तरीके से एक्टिव मोड में नजर आ रही है। बताते चले कि आज दिल्ली में एक अहम बैठक रखी गई है, जिसमें झारखंड के 21 दिग्गज नेता इस बैठक में शिरकत करेंगे और मुख्य रूप से कांग्रेस के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge इस बैठक में अपनी बातों को रखने की कोशिश करेंगे। लेकिन अब सभी के मन में सिर्फ यही सवाल है कि क्या मंत्री पद को लेकर भी कुछ चर्चाएं होंगी, क्योंकि जब से आलमगीर आलम ने इस्तीफा दिया है तब से यही सवाल उठ रहे हैं कि आखिर कांग्रेस कब चयन करेगी, कब मंत्री का चेहरा लोगों के सामने रखेगी। इसके साथ ही विधायक दल के नेता के नाम पर भी अभी तक सहमति नहीं जताई गई है। हालांकि हाल ही के दिनों में आपने देखा होगा कि कांग्रेस की ओर से राजधानी रांची में एक अहम बैठक रखी गई थी। खुद प्रभारी जीएमई राजधानी रांची पहुंचे थे और उनका कहना था कि एक हफ्ते के भीतर चीजें स्पष्ट हो जाएगी। इस वक्त हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी राकेश रंजन मौजूद है, बातचीत करेंगे कि अब तक विधायक दल के नेता के साथ साथ मंत्री पद किसको दिया जाएगा, इसको लेकर चर्चाएं नहीं हुई है। हालांकि आज जो दिल्ली में अहम बैठक रखी गई है, क्या लगता है कि चेहरा साफ हो जाएगा कि किन्हें मंत्री बनाना है?
देखिए, आज मंत्री को लेकर फैसला हो जाना चाहिए। अब कांग्रेस को ये तय करना है कि तीन चार महीने के लिए मंत्री बनाए तो किसे मंत्री बनाए, या कहीं कांग्रेस ये फैसला तो नहीं लेती कि अब चूंकि तीन चार महीने का ही वक्त है तो फिर किसी और नए को मंत्री नहीं बनाया जाए, क्योंकि जब आप कहते हैं ना कि एक अनार सौ बीमार वाली यहाँ पर बात है कि अगर किसी को मंत्री बनाया जाता है और उसे लेकर दूसरी तरफ जो है नाराजगी हो जाए तो उसका नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि विधानसभा चुनाव बहुत नजदीक है। तो ऐसे में कांग्रेस ये फैसला भी ले सकती है कि अब तीन चार महीने के लिए कोई नया मंत्री जो है नहीं बनाया जाए और राज्य सरकार जैसे चल रही है उसे चलते दिया जाए, या फिर ये हो सकता है कि आज एक मंत्री का नाम जो है वो तय हो जाए, लेकिन उसी पर मंथन चल रहा होगा कि मंथन होगा कि हाँ किसे जो है मंत्री बनाया जा सकता है। इसके अलावा आज की बैठक से जो एक और बात निकल कर आ सकती है, जिसकी की संभावना अधिक है, कि कांग्रेस विधायक दल का नेता कौन होगा, ये एक महत्वपूर्ण पद होता है और वो जो है कांग्रेस चाहेगी कि वो उसे तय करे, लेकिन यहाँ पर भी उसे बहुत सारी चीजों को देखना है, सारे समीकरण जो है वो साधने हैं, चूंकि आलमगीर आलम मंत्री भी थे और विधायक दल के नेता भी थे, तो वो अल्पसंख्यक थे, तो क्या किसी अल्पसंख्यक को विधायक दल का नेता बनाया जाता है, ये देखना दिलचस्प होगा। या अब जातीय गणना की बात हो रही है तो किसी ओबीसी को जो है वो आपको विधायक दल का नेता बनाया जा सकता है, ये बताने के लिए कि हम ओबीसी के साथ हैं, क्योंकि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस हो या इंडिया गठबंधन की हम बात करें तो उन्होंने ओबीसी को उस रेशियो में टिकट नहीं दिए जिस रेशियो में बीजेपी ने बांटे थे, तो इसलिए जो है उसे जस्टिफाई करने की कोशिश की जा सकती है। इसके अलावा जो ये बैठक होने जा रही है करिश्मा, इसमें समन्वय पर भी बात होगी। पार्टी के अंदर तो समन्वय की जरूरत और एकजुटता की जरूरत होती ही है, इसके अलावा सहयोगी दलों से समन्वय की बात, चूँकि अब चुनाव का समय नजदीक है तो नेता जो भी हैं किसी भी पार्टी के, वो कोई ऐसी बात न बोल दें जिससे कि दूसरा दल जो है वो आहत हो। तो इस तरह की बातों के लिए सचेत किया जाएगा और साथ ही मुझे लगता है कि बेहतर समन्वय कोऑर्डिनेशन की बात कही जाएगी कि आप सहयोगी दलों से बेहतर कोऑर्डिनेशन बनाएँ, चूँकि अभी सीटों का बंटवारा भी होना है, ये एक महत्वपूर्ण चीज है। कांग्रेस दो ज्यादा सीट मांग रही है पिछली बार की तुलना में, आ, मतलब ये उनकी सोच में है। तो इन सारी चीजों के लिए जो कोऑर्डिनेशन है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो किसी भी परिस्थिति में कांग्रेस जो है ऐसा कुछ भी नहीं करेगी जिससे इंडिया गठबंधन को नुकसान हो।
लेकिन कांग्रेस किसी भी परिस्थिति में ये भी नहीं सोचेगी ना कि जो उसके उनके पास विभाग था, यानी कि ग्रामीण विकास विभाग के साथ साथ पंचायती राज विभाग जो है वो कांग्रेस के पास था, वो अब झामुमो के पास रहे। तो ऐसे में कांग्रेस की ओर से ये तो कोशिश की जाएगी ना कि कोई आ, मंत्री आ, का चेहरा जो है वो लोगों के सामने आए। चार ही महीने की बात है, लेकिन एक जो पहले से पद था, यानी कि जो पहले से विभाग था, वो फिर से कांग्रेस के पास आ जाए।
देखिए, ये हो सकता है, जैसा मैंने कहा कि एक मंत्री का नाम भी तय हो सकता है, लेकिन जहाँ तक विभाग की बात है उस पर बातचीत हो सकती है। अभी जो कांग्रेस के जितने मंत्री हैं उन्हीं में से किसी ये को ये विभाग जो है वो आवंटित किया जा सकता है मुख्यमंत्री के द्वारा। तो ये चीजें हो सकती हैं। विभाग निश्चित तौर पर कांग्रेस अपने पास रखना चाहेगी, जो विभाग आलमगीर आलम के पास थे, तो वो एक बात तो होनी है। तो उस पर भी चर्चा होगी कि क्या करना पार्टी के लिए बेहतर होगा, क्या तीन चार महीने के लिए कोई नया मंत्री बनाना बेहतर होगा जिसके जरिए किसी ऐसे समीकरण के तहत मंत्री बनाए जाएँ जिसका संदेश जो है वो समाज में जाए और उसका फायदा जो है वो पार्टी को हो, या फिर वो ये सोचते हैं कि तीन चार महीने के लिए बनाकर जो है कोई फायदा नहीं है, इससे बेहतर है कि हम कोई किसी को नया मंत्री न बनाएँ और पार्टी के अंदर किसी तरह के असंतोष को पनपने न दें, क्योंकि जब आप बनाते हैं, एक को बनाते हैं तो दूसरे में असंतोष की भावना आती है। तो ये चीज भी हो सकती है और इसीलिए ये मंथन हो रहा है। mallikarjun kharge हैं वहां पर, के सी वेणुगोपाल भी होंगे, rajesh thakur हैं, जीए मीर होंगे, झारखंड के तमाम मंत्री वहां पर हैं। और इन सब चीजों के अलावा अब ये देखना दिलचस्प होगा क्या जो लोकसभा का चुनाव हुआ उसमें जो कांग्रेस की हार हुई है, क्या उस पर भी चर्चा होगी? क्योंकि झारखंड में सात सीटें कांग्रेस को दी गई थी, जिसमें से सिर्फ दो सीटें जो है वो कांग्रेस ने जीते हैं, बाकी पांच सीटों पर जो है उसे हार का सामना करना पड़ा है। तो जो अगर आप उसका विन परसेंटेज देखने जाएं तो वो 30 प्रतिशत से भी कम है, साढ़े अट्ठाईस उनतीस प्रतिशत के आसपास है। तो इस पर भी गहन मंथन होगा, चूंकि अब विधानसभा चुनाव सामने है। बोलना एक और बात होती है, चुनाव लड़ना एक और बात होती है। तो ये चिंताएं होंगी कि क्यों कांग्रेस का प्रदर्शन उस तरह का नहीं रहा, चूंकि जो इंडिया गठबंधन के दल थे बीजेपी की तरह वो भी चौदह सीटों का दावा कर रहे थे, और ये देखते हुए कि सरकार जो है राज्य में वो इंडिया गठबंधन की है, तो सरकार में रहते हुए ये हार क्यों हुई, क्या एंटी इनकम्बेंसी है, इन सारे सवालों पर भी चर्चा होगी। और मुझे लगता है कि ये बताया जाएगा लोगों को कि जो सरकार की कल्याणकारी योजनाएं हैं उनको लेकर आप जन-जन तक जाइए और अब घर पर बैठने का समय नहीं है, लोगों तक पहुंचिए और उन तक बताइए कि राज्य सरकार ने उनके लिए क्या-क्या काम किए हैं। ऐसा करके आप लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ये कुछ मुद्दे हैं जिन पर की आज चर्चा होनी चाहिए।
तो देखिए, कांग्रेस विधानसभा चुनाव को लेकर कमर कस ली है और ऐसे में कांग्रेस के तमाम जो मंत्री है, यानी कि तीन मंत्री यहां से सीधा रवाना हो चुके हैं। इसके साथ ही 21 जो दिग्गज नेता है, यानी कि टोटल मिलाकर अगर झारखंड की बात करेंगे तो 21 दिग्गज नेता दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। थोड़ी ही देर के बाद जो मीटिंग है, जो बैठक है, वो शुरू होनी है और ऐसे में सभी के मन में सिर्फ यही सवाल है कि आखिर कौन कौन से मुद्दे को लेकर चर्चाएं होनी है। आपने सुना कि रंजन जी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि कई ऐसे मुद्दे हैं, साथ ही विधायक दल के नेता का अभी तक चयन नहीं हुआ है, इसके साथ ही मंत्री पद किसको दिया जाएगा इसको लेकर चर्चाएं फिलहाल झारखंड में हुई थी, लेकिन दिल्ली तक शायद वो नहीं पहुंच पाए और यही वजह है कि आज mallikarjun kharge ने अहम बैठक बुलाई है। अब देखने वाली बात होगी कि किन किन मुद्दों को लेकर आज चर्चाएं होनी है और क्या क्या चीजें जो है वो पब्लिक डोमेन में आती है। तमाम अपडेट हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे। फिलहाल मुझे और सहयोगी नूतन को दे इजाजत। नमस्कार।